नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका swaraj Coaching Institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जो PAT PYQ-Series चल रही है उसमें हम डेयरी कवर कर रहे हैं और डेयरी का आज ये जो है पांचवा लेक्चर होने वाला है। तो जो पांचवा चैप्टर है उसका हमारा जो नाम है वो क्या है, Dairy Appliances है ना, ये वाला चैप्टर है। तो इसका शुरू करते हैं हम PYQ। देखो ये जो चैप्टर है इससे बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर साल क्वेश्चन आएंगे, लेकिन जब जब भी क्वेश्चन आते हैं तब आप सब बोल सकते हैं एक साल छोड़ के आते हैं या कभी-कभी लगातार भी आ जाते हैं। तो जब जब इससे क्वेश्चन आते हैं बहुत सरल होते हैं और एक ही टॉपिक पर पूछे जाते हैं, वो है क्रीम सेपरेटर। तो हम डिस्कस करते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन जो कि क्रीम सेपरेटर पर ही है। The factor which influence fat percentage of cream, है ना, क्या बोला है कि क्रीम में जो फैट परसेंटेज है उसको कौन इन्फ्लुएंस करता है। तो सबसे पहले तो अपने को पता होना चाहिए कुछ बातें, है ना। क्या बात पता होना चाहिए कि क्रीम किसको बोलते हैं। तो बेटा क्रीम को बोलते हैं हम मलाई को, इसे बोलते हैं मलाई की बात चल रही है। और इस मलाई को हम अलग करने के लिए किसका यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं क्रीम सेपरेटर मशीन का। किसका यूज़ करते हैं, क्रीम सेपरेटर मशीन का यूज़ करते हैं। अब सबसे पहले अगर ये ऑप्शन हमें सोल्व करना है कि पोजीशन ऑफ क्रीम स्क्रू, तो सबसे पहले पता होना चाहिए क्रीम स्क्रू क्या है, बाउल के बारे में पता होना चाहिए, है ना। अब इन सब चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए तभी हम क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं क्रीम सेपरेटर मशीन क्या है। तो ये रही क्रीम सेपरेटर मशीन, ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं। हैंड ऑपरेटेड है, ये आप देख रहे हैं हैंडल से इसको घुमाया जाता है। इसका जो बाउल है, बोले सर बाउल कौन सी बला है, बाउल जो बला है वो ये रही। अगर आप देखेंगे तो ये जो बला है इसे हम बाउल कहते हैं, और जब इसको घुमाते हैं तो इसके जो अंदर वाला हिस्सा है बाउल वाला वो घूमता है और उसी से जो है वो मिल्क से जो फैट अलग हो जाता है और जो बचा हुआ पोर्शन है उसे क्या बोलते हैं हम, स्किम्ड मिल्क, वो अलग हो जाता है ना। तो समझते हैं क्या चीज़ है। ये रहा आपका बाउल। बाउल इस तरीके से होता है, इसको जब हम खोलते हैं, ओपन करते हैं तो कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देता है। तो इसका मैं नामकरण भी कर देता हूँ, ये कौन कौन से पार्ट है। तो इसको बोलते हैं बेटा नट, जो नट कसने वाला नहीं आता नॉर्मल, है ना, इसे हम बोलते हैं बाउल हुड। हुड मतलब जो ढकता है, तो इन सभी को ढकने का काम कौन करता है, ये ऊपर वाला, तो इसे हम बोलते हैं बेटा बाउल हुड, ठीक है। ये जो तीसरे नंबर का आइटम दिख रहा है जो छोटा सा है ना, इसे हम बोलते हैं क्रीम स्क्रू। क्रीम स्क्रू। ये है बेटा टॉप डिस्क आपकी, टॉप डिस्क। यहाँ से क्वेश्चन जो बनते हो बताऊंगा मैं अभी। इसे हम बोलते हैं मिडिल डिस्क, मिडिल डिस्क। ये रही आपकी बॉटम डिस्क। ये है रबर रिंग, और ये है बाउल बेस। एक यहाँ पर पार्ट गायब है, यहाँ पर एक और पार्ट रहता है जिसे हम बोलते हैं बेटा मिल्क डिस्ट्रीब्यूटर, मिल्क डिस्ट्रीब्यूटर, है ना। तो ये सारे उसके पार्ट होते हैं किसके, बाउल के। क्वेश्चन क्या आएगा ये सुनो, है ना। क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन समझो, वो बोलेगा कि क्रीम सेपरेटर मशीन का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है। हम जानते कौन है बेटा, बाउल। समझ में आया? इससे क्या, इसे हम बोलते हैं हार्ट ऑफ क्रीम सेपरेटर, मतलब कि heart of cream separator machine किसे कहा जाता है बेटा, बाउल को। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। आगे चलते जब हम बाउल को समझने की कोशिश करते हैं तो पूरे बाउल का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, तो यहाँ पर बोलेंगे हम मिडिल डिस्क को। इसका बोलेंगे बेटा मिडिल डिस्क, क्योंकि नंबर ऑफ मिडिल डिस्क जितनी ज़्यादा, ये एक नहीं होती बेटा, ये बहुत ज़्यादा होती है। बहुत कितनी, ये होती है बाईस से लेकर चौवालीस तक। अगर हमारी जो पुरानी ट्रेडिशनल मशीनरी जो हैंड ऑपरेटेड होती है उनमें मशीन की ये जो संख्या होती है कितनी होती है, बाईस से लेकर चौवालीस तक, है ना। लेकिन जो मॉडर्न आ रही है कोनिकल वाली, उसमें जो हो ये ढाई सौ तक भी पहुंच जाती है संख्या, है ना। तो जो मॉडर्न मशीन है इनमें कहीं ढाई सौ तक भी हो सकती है, किसी में चार सौ तक भी चले जाती है, लेकिन जो ट्रेडिशनल होती है उसमें बाईस से लेकर चौवालीस तक होती है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। उसके बाद में जो है क्रीम स्क्रू, इसकी हम बात करेंगे अभी। टॉप डिस्क होती है, बॉटम डिस्क होती है, नीचे रबर रिंग है, जो चिकट या स्लाइम, जो चिकट या स्लाइम आता है उसको इकट्ठा करने का काम यही करती है। ये बाउल बेस है, ये सब पूरा सब पैक हो जाता है और नट्स को कस देते हैं, ठीक है। चलो अब हम समझते हैं बाउल का वर्किंग प्रिंसिपल, कि जो बाउल है वो वर्क कैसे करता है, है ना। सबसे पहले क्या आप ये देख रहे हैं, यहाँ से कराया जाता है फीड। क्या कराया जाता है, फीड। फीड का मतलब इस बाउल के अंदर जो दूध आता है वो यहाँ से आता है। दूध आया, दूध आता है, दूध दोनों तरफ फैल जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो है ये कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा है, घूम रहा है, है ना। जब रोटेट होगा तो रोटेट हो, रोटेशन में हम जानते हैं कि एक फोर्स होता है जिसे हम बोलते हैं अपकेंद्री बल। कौन सा बल बेटा? अपकेंद्री बल, जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ये फोर्स क्या करता है, जब घूमता है और एक लिक्विड है इसके अंदर, कोई मान लो लिक्विड है, और उस लिक्विड के अंदर अगर दो डिफरेंट डेंसिटी वाली, मैंने क्या बोला, दो अलग घनत्व, दो डिफरेंट डेंसिटी वाला कोई आइटम है, तो वो क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाते हैं। क्यों सेपरेट हो जाते हैं? जैसे कि ये कोई फैट है, अब हम जानते हैं फैट की डेंसिटी कितनी होती है बेटा, 0.91 से 0.93, हेलो। और उसके अलावा जो मिल्क होता है, फैट को फैट को निकालने के बाद में जो स्किम्ड मिल्क होता है उसकी डेंसिटी भी हम जानते हैं 1.034 से 1.
जीरो थ्री सिक्स, ठीक है, यही होती है। तो ये देखो दो डिफरेंट डेंसिटी वाले आइटम हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे। कैसे अलग हो जाएंगे? जो भारी आइटम है वो तो क्या हो जाएंगे, सेंटर से दूर हो जाएंगे। ये जो भारी है ये सेंटर से दूर हो जाएंगे। और ये भारी कौन है बेटा? जो भारी है वो है स्किम्ड मिल्क, जिसे आप कहते हैं सपरेटा दूध। क्या कहते हैं? सपरेटा दूध कहते हैं। तो ये जो पूरा कार्यक्रम है ये कहाँ चल रहा है? बाउल के अंदर चल रहा है। जैसे कि आप देख रहे होंगे, ये देखो, ये यहाँ से कौन जाएगा, हल्का आइटम है तो ये अंदर जाएंगे ना। हल्का आइटम कौन है? आपका फैट। फैट ये देखो यहाँ से जाएगा, और यहाँ से कौन बाहर आएगा बेटा? यहाँ से बाहर आएगा फैट। और जो लास्ट में है, अगर मैं रेड से बताऊँ कि जो भारी भारी जो है वो इस नली से बाहर आएगा, तो इसके बाहर का कौन आएगा? स्किम्ड। कुछ समझ में आया अपने को? तो ये प्रिंसिपल है। बोले कि सर ये कैसे बाहर आएंगे? तो बेटा यहाँ पर जो है वो नलियाँ लगी रहती है। क्या लगी रहती है? नली। मैं इधर नली बना देता हूँ। एक नली ये रही जिसे हम स्पाउट कहते हैं अंग्रेजी में, और एक नली ये रही है ना। मतलब कि एक से तो क्या बाहर आएगा बेटा? एक से बाहर आएगा क्रीम, और दूसरी से बाहर आएगा स्किम्ड मिल्क। क्या बाहर आएगा? स्किम्ड मिल्क। कुछ समझ में समझ पा रहे हो? थोड़ा बहुत कठिन है मैं जानता हूँ, लेकिन समझना जरूरी है। तो ये जो पूरा प्रिंसिपल है, किस प्रिंसिपल पर काम कर रहा है मामला? ये काम कर रहा है आपके अपकेंद्रीय बल, मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे काम कर रहा है। ठीक है, समझ में आया अपने को? अब देखो, बोले कि जो सर ये नली है तो यहाँ से क्या डायरेक्ट ये बिल्कुल ओपन रहता? नहीं, यहाँ ओपन नहीं रहता, यहाँ पर लगा रहता है बेटा स्क्रू। क्या लगा रहता है? स्क्रू। स्क्रू को भी हम समझ लेते हैं। मैं थोड़ा सा इसको जूम करने की कोशिश करता हूँ, अगर ये हो जाए तो हो जाएगा। हो रहा है, ये देखो, मिटाना पड़ जाएगा लेकिन ठीक है, मिटा देते हैं। देखो आप समझते बहुत ध्यान से, ये जो जगह देख रहे हो ये वाली बेटा, यहीं पर लगी रहती है एक नली, जिससे वो क्या बाहर आता है? आपका क्रीम बाहर आता है। आपका क्रीम नहीं बाहर आता, मतलब जो दूध का क्रीम होता है वो बाहर आता है, है ना, कुछ और मत समझ, ठीक है। और यहाँ पर कसा रहता है स्क्रू। स्क्रू को कौन से कलर से बना दे? ये लो, हटाओ यार इसको, डायरेक्ट स्क्रू बनाते हैं।
ये रहा स्क्रू, है ना, ठीक है, यहाँ पर स्क्रू कसा रहेगा। अब देखो स्क्रू जितना ज़्यादा कसा रहेगा तो यहाँ पर क्या होगा कि क्रीम को बाहर आने के लिए जगह उतनी कम मिलेगी। मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्या बोला, एक स्क्रू जितना ज़्यादा कसा रहेगा क्रीम को बाहर आने के लिए जगह उतनी कम मिलेगी, मतलब वो क्रीम की मात्रा कम बाहर आएगी। लेकिन क्रीम कैसा होगा, मोटा। मोटा का मतलब है कि उसमें फैट का प्रतिशत होगा ज़्यादा। अब देखो इससे क्वेश्चन किस प्रकार पूछा जा सकता है, है ना। तो पहले सबसे पहले तो देसी भाषा में मैं लिख के बता देता हूँ कि एक होगा स्क्रू टाइट, टाइप नहीं बेटा टाइट। जब स्क्रू कसा रहेगा टाइट तो क्या होगा, क्रीम की मात्रा, क्रीम की मात्रा तो क्या हो जाएगी बेटा, क्रम कम, लेकिन क्रीम में वसा प्रतिशत, क्रीम में वसा का जो प्रतिशत है वो ज़्यादा होगा कि क्रीम मोटा बाहर आएगा लेकिन कम बाहर आएगा। पहला क्वेश्चन है ना। अगर वही क्रीम का स्क्रू जो ये है ये कैसा रहा बेटा, ढीला। जब क्रीम स्क्रू ढीला रहेगा तो ठीक इसका उल्टा हो जाएगा, जो मात्रा है क्रीम की वो तो क्या होगी ज़्यादा, लेकिन जो वसा का प्रतिशत है वो क्या रहेगा, कम। ये बात समझ में आई? बोले कि सर वो क्या एग्जाम में ढीला और टाइट लिख के देगा? नहीं, वो ढीला और टाइट नहीं लिख के देगा, वो इसको बोलेगा टाइट मतलब इन, कि क्रीम स्क्रू क्या है, इन, इन मतलब अंदर, मतलब टाइट कसा हुआ, और ढीला मतलब आउट, इसको लूज भी बोल सकता है। हेलो, समझ में आया? तो अगर क्वेश्चन वाला बोल दे कि जो क्रीम सेपरेटर मशीन है उसमें जो स्क्रू वो इन है, क्या है बेटा, इन मतलब अंदर, तो क्या कंडीशन होगी, तब ये होगा। आउट है तो क्या होगा, ये होगा। मतलब कि वसा परसेंटेज की मात्रा क्रीम के अंदर, क्रीम के अंदर जो वसा प्रतिशत की मात्रा है, ये position of cream screw decide कर रहा है कि नहीं कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। अब देखो जैसा क्रीम स्क्रू है वैसा वैसा दूसरी साइड एक और स्क्रू होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, स्किम्ड मिल्क स्क्रू। लेकिन आप अभी के समय पे इतना याद रखो, आपका काम आसानी से हो जाएगा। क्या मेरी बात आपके कर्ण पट्ट तक पहुंच पा रही है? तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ के जाना है। चलो अब देखो मैंने क्या बोला, ये रोटेट होता है तो उसकी जो रोटेशन स्पीड है वो भी अफेक्ट करेगी। अगर ज़्यादा स्पीड से रोटेश, रोटेशन होगा, मतलब ज़्यादा स्पीड से ये बाउल घूमेगा तो क्रीम सेपरेशन ज़्यादा अच्छे से होगा। बहुत ज़्यादा भी नहीं घुमाना है, मतलब किसी चीज़ की एक लिमिट होती है। चलो तो हम पढ़ रहे हैं क्वेश्चन को फिर से, इतना समझाने के बाद क्या बोला है कि क्रीम के वसा प्रतिशत को प्रभावित करने वाला कारक। अभी तक हम जानते नहीं थे कि स्क्रू क्या है, बाउल है, अब सब जानते हैं, अब आंसर देना। तो क्या position of cream screw affect करेगा? सर बिल्कुल करेगा। दूसरे नंबर पर है कि स्पीड ऑफ द बाउल, मतलब मशीन की जो स्पीड है वो करेगी, बिल्कुल करेगी, सही बात है। तीसरे नंबर पर rate of inflow of milk, मतलब कि जो मिल्क जा रहा है इसके अंदर, उस बाउल के अंदर, उसकी स्पीड भी बिल्कुल हद से ज़्यादा स्पीड रही तो क्रीम सेपरेशन अच्छे से होने वाला नहीं, बहुत कम हुई तब भी अच्छे से नहीं होगा। मतलब कि जो मिल्क का फ्लो है मशीन के अंदर जाने का, वो भी क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए। तीनों अफेक्ट करते हैं, इसका सही उत्तर होता है डी। चलो बढ़ते बेटा आगे। कितना समय ले लिया, बारह मिनट ले लिया, लेकिन क्वेश्चन बहुत काम का है। हाँ, अगला है बटर वर्कर डिफाइंड एज, मतलब कि बटर वर्कर की बात करिए है ना। हिंदी मीडियम वालों कैसे लिखते बटर वर्कर, ऐसे, तो ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, हिंदी में बटर वर्कर ही बोलते हैं। और यूजुअली क्या वो बोल रहा है कि बटर वर्कर क्या है, और usually electricity operated dairy equipment, मतलब कि जो विद्युत है उससे चलने वाला उपकरण है जो कि सेपरेट करता है बटर मिल्क को। बटर मिल्क मतलब मखनिया दूध है ना, बटर मिल्क को अलग करता है किससे, बटर मतलब मक्खन से। आधी बात सही है, आधी बात गलत है। अब person working in butter manufacturing industry, मतलब कि ये एक आदमी है जो कि बटर बनाने वाली कंपनी में काम करता है, फोकट की बात है। और usually a hand operated dairy equipment, देखो क्या बोला है, हैंड इक्विप, हैंड ऑपरेटेड। अगर मैं बताऊं आपको तो अंतर क्या है बेटा, ये देखो यहाँ पर क्या बोला है, इलेक्ट्रिसिटी ऑपरेटेड, और यहाँ पर क्या बोला है, हैंड ऑपरेटेड। बिल्कुल सही बात है। Equipment used for separation of butter milk home butter, मतलब कि बटर से मखनिया दूध को अलग करने का काम करता है, बिल्कुल सही बात है। समझते क्या होता है, और dairy equipment used for packaging और बटर, फालतू की बात। तो इसका सही उत्तर क्या है बेटा, सी। समझते क्या आइटम है, ये रहा। देखो ये क्या है बेटा, बटर वर्कर। क्या होता है जब बटर आपका बन जाता है, मैंने क्या बोला, बटर बन जाता है, बटर बनने का पहले का कार्यक्रम नहीं है, बटर बनने का बाद का कार्यक्रम है। जो बटर बन जाता है उस बटर को डाला जाता है इसके ऊपर, ये देखो मान लो ये बटर डाल दिया, और फिर इसको हाथ से घुमाया जाता है। तो क्या होता है, ये इधर से इधर रोटेट होता है। ये क्या करता है, जैसे हम आटे को गूंथते हैं ना, वैसे ही ये बटर को अच्छे से गूंथने का काम करता है। और जब बटर को गूंथा जाएगा तो उसके अंदर जो एक्स्ट्रा बटर मिल्क, देखो हमने जैसे ही बटर चर्निंग, बटर चरना से क्या करी थी, चर्निंग करी थी, चर्निंग के बाद इसके वो जो बटर मिल्क है वो तो अलग हो गया, उसके बाद ही तो बटर हमारे हाथ में आया है। उसके बाद भी जो थोड़ा बहुत बटर मिल्क उस बटर के अंदर है उसको ये कौन अलग कर देता है, बटर वर्कर। पहली चीज। दूसरा इसका पर्पस होता है बेटा साल्टिंग।
साल्टिंग मतलब नमक मिलाना। भाई जब इसकी वर्किंग करते इसी टाइम पे इसमें क्या मिलाया जाता है, और नमक मिलाया। दूसरा क्या है कि इसका टेक्सचर सेम करना है ना, जो गठन होता है समान गठन बनाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। चलो तो पढ़ भी लेते, मैंने यहाँ पर बता, बताया भी। Working of the butter encourage the butter from nice cohesive mass. Cohesive मतलब उसका सेम टेक्सचर करा, करना, मतलब उसका जो गठन है वो सेम करना। And further butter milk, further क्यों? क्योंकि पहले ही बटर मिल्क अलग किया जा चुका है, लेकिन उसके बाद भी जो एक्स्ट्रा बटर मिल्क है उसको अलग करना। फर्दर बटर मिल्क रिमूवल, समझ में आया अपने को। उसके बाद में एट दिस पॉइंट क्या मिलाया जाता है, साल्ट मिलाया जाता है ना। तो ये सब सारी चीज़ें हैं। ये रहा बटर मिल्क। तो ये हमारा हैंड ऑपरेटेड देखा कि इसको इलेक्ट्रिसिटी से चला रहे हैं, विद्युत से चला रहे हैं? नहीं, कहाँ से चला रहे हैं बेटा? इसको हाथ से चलाया जा रहा है। याद रखना जितने भी बटर के इक्विपमेंट बने होते हैं सारे के सारे लकड़ी के बने होते हैं। लकड़ी, हाँ सही लिख रहा हूँ, लड़की तो नहीं लिख रहा हूँ, हाँ लकड़ी के बने होते हैं। कहाँ के बने होते हैं बेटा? लकड़ी के। ये बात अपने ध्यान रखना है। चलो बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। हिंदी मीडियम वालों, मक्खन कार्यकर्ता, अब देखो इसने यहीं गलत लिख दिया कार्यकर्ता, जबकि वर्कर कार्यकर्ता आप नहीं लिख सकते ऐसा, है ना। तो हिंदी मीडियम वालों के साथ हमेशा से दोगला व्यवहार होता आया है, हो रहा है और न जाने कितनी सदियों तक होता रहेगा। कुछ नहीं कर सकते, मैं खुद उससे ग्रसित रहा हूँ, आप भी हैं, आप में भी जीवन में एक न एक दिन सुधार आएगा। चलो, आमतौर पर एक बिजली संचालित डेयरी उपकरण जो मक्खन को छाछ से अलग करने का काम करता है, आधी बात सही है, लेकिन बात यह है कि बिजली से संचालित नहीं होता है, किससे होता है? हाथ से संचालित होता है, है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे और बढ़ते हैं। The use of butter churner. देखो बटर चर्नर का क्या यूज है, देखो ये रहा ना, बटर चर्नर का यूज क्या है, बटर बनाने के लिए किया जाता है। क्या होता है कि आप जानते हैं क्रीम से भी बटर बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है बेटा? क्रीम से भी बटर बनाई जाती है। तो हम क्या करते हैं, इसके अंदर क्रीम डालते हैं और क्या करते हैं, अच्छे से घुमाते हैं, तो क्रीम से वही छाछ अलग हो जाएगा और क्या अलग हो जाएगा, आपका बटर अलग हो जाएगा। तो कहाँ है भैया? चलो, to make butter from cream, butter from cream बात सही है। To make cream for milk बनाया जा सकता है, लेकिन इन जनरल यूज़ नहीं होता है ना। तो पहले तो सही है, दूसरा भी सही है, लेकिन बहुत कम मात्रा में। टू मेक घी, घी तो बनता ही नहीं भैया। To make milk based sweet, फालतू की बात है, है ना। तो अगर आप जो मिल्क होता है ना, मिल्क की भी वर्किंग अगर आप करोगे ना इस तरीके से, बटर चर्नर से बहुत ज़्यादा देर तक चर्निंग करोगे तब भी उससे जो फैट है वो अलग निकल आता है ना। लेकिन ये बहुत बात की बात है, आधे लोग इसको गलत ही बोलेंगे, तो इसमें वो गलत ही बोल रहा हूँ, आप तो इसको याद रखो, है ना। चलो, The dairy equipment which is used for separation of skimmed milk and cream from the whole milk is called. वही अभी सेप-, क्रीम सेपरेटर की बात चल रही है। डेयरी उपकरण जो पूरे दूध में से मलाई रहित दूध, अरे मलाई रहित दूध मतलब सपरेटा दूध रे, सपरेटा दूध को और किसको, क्रीम को कौन अलग करता है, क्रीम सेपरेटर। खत्म क्वेश्चन। चलो आगे बढ़ते हैं। ये रहा, अरे ये हाँ देखो बेटा, इसका जो रोलर ड्रायर है ना, इसके लिए मैंने ये डायग्राम लगाया है। ये इस प्रकार से रोलर ड्रायर आता है। ये एक्चुअल में जो होता है वो नहीं है, इस प्रकार से दिखता है। जो हमारा जो मिल्क पाउडर है ना, वो बनाने काम में लिया जाता है। चलो ये रहा क्वेश्चन आपका। Commercially fat is removed from the milk, fat को रिमूव किया जाता है मिल्क से with the objective of making butter by using cream separator. फिर वही क्रीम सेपरेटर वाला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है a centrifugal milk separator machine, milk separator machine का फिर क्वेश्चन है, हैज कोनिकल डिस्क। क्या बोला है, कोनिकल डिस्क। अरे वही जो डिस्क होती है ना, कोनिकल ही तो होती है, और कैसी होती है, ऐसी तो होती है कोनिकल, और अलग क्या है। That rotate a bowl in a bowl at a speed हो, कुल मिला के जो बाउल की स्पीड है ना वो पूछ रहा है। जो क्रीम सेपरेटर मशीन है वो किस स्पीड से चलती है, इसके अलावा कुछ नहीं। एक केंद्र परासर, एक केंद्र परासरक, क्या लिखा है, केंद्र पसारक, केंद्र पसारक लिखा हुआ है। दूध विभाजन मशीन में शंकाकार डिस्क होती है जो मॉडल के आधार पर प्रति क्रांति की गति से गति से एक कटोरे ड्रम में घूमती है। भयंकर हिंदी है, है ना। तो इतनी हिंदी तो मेरे बस की भी नहीं रही, क्योंकि मैं खुद भी हिंदी माध्यम का छात्र हूँ, लेकिन न अब मैं हिंदी का रहा न इंग्लिश का रहा, अब मैं हो गया हूँ इंग्लिश का, है ना। न तो ढंग से हिंदी आने लगी न ढंग से इंग्लिश आने लगी। चलो तो हम बात करते छः हज़ार से दस हज़ार, बिल्कुल सही बात है। दो हज़ार से तीन हज़ार, एक हज़ार से पंद्रह सौ, चार हज़ार से पाँच हज़ार। अब देखो, अब कुछ बोलेंगे सर सर क्या अत्याचार मचा रहे हो, हमारे इसमें तो ग्यारह सौ आर पी एम लिखा है, मतलब कि जो स्पीड होती है वो ग्यारह सौ चक्र प्रति मिनट होती है। आपकी बात बिल्कुल सही। जो ट्रेडिशनल क्रीम सेपरेटर मशीन है बेटा, उनमें जो स्पीड रखी जाती थी वो ग्यारह सौ आर पी एम ही जाती। लेकिन जो मॉडर्न मशीन आ रही है, जो कि बोला ना कोनिकल डिस्क, एक डिज़ाइन का नाम है ना, तो जितनी भी ये मशीनें आने लगी ना, जैसे ये दिखे ना अपने को, तो अपने को उत्तर यही टिक करना है, छः हज़ार से दस हज़ार वाला, ठीक है। तो आजकल सब जितनी भी मशीनें चलती है वो इसी स्पीड पे चलती, इसी मतलब ये वाली है ना।
क्वेश्चन अच्छा है। अब जब ये नहीं रहेगा तो फिर हम क्या लगाएंगे, ये लगाएंगे। बोले सर दिया तो है 1100 से 1500 आरपीएम, लेकिन मैं फिर बोल रहा हूँ इसका उत्तर क्या आएगा, क्या आएगा। जो ट्रेडिशनल पुरानी मशीनें हैं, जैसे कि हम बात करें गर्बर मशीन में, है ना, गर्बर मशीन, गर्बर मशीन को क्यों चलाया जाता बेटा, फैट टेस्ट के लिए, है ना। तो जब गर्बर मशीन की बात आती है तो ऐसी कंडीशन में हमको वहाँ पर 1100 आरपीएम ही करना पड़ेगा, क्योंकि गर्बर जो मेथड है फैट टेस्ट की एक ट्रेडिशनल मेथड है, पुरानी विधि है, तो उसमें अपने को यही लगाना पड़ेगा। चले आगे, अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर 70 नहीं है बेटा, क्वेश्चन नंबर 7 है, है ना। क्रीम सेपरेट सेपरेशन कहाँ गया रे, cream separation is the phenomena by which the milk is separate to cream and skimmed milk को देखो 7 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन या 6 के सातों सातों क्वेश्चन वही है। क्रीम पृथक्करण एक ऐसी घटना जिसके द्वारा दूध और क्रीम मलाई रहित दूध को अलग किया जाता, क्या भाई किस फैला, अब देखो बल पूछा है, बल मतलब वही प्रिंसिपल, किस बल पर, अब केंद्रीय मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर। क्या अपने को समझ में आया बेटा? तो इतने ही क्वेश्चन थे, बहुत छोटा लेक्चर है। देखो 7 क्वेश्चन को भी हल करने में अपने को 22-23 मिनट लग गए हैं, लेकिन वही बोल रहा हूँ कि क्वेश्चन अगर आया तो सही जाना चाहिए, है ना। तो ये हमारे कुछ क्वेश्चन थे, बहुत कम क्वेश्चन थे, लेकिन अच्छे से देख लो। क्रीम सेपरेटर अगर नहीं समझ में आया तो फिर से उसको थोड़ी देर के लिए देख लो, लेकिन जब उससे क्वेश्चन आएंगे तो हमारे क्वेश्चन सही जाना चाहिए, ठीक है। चलो तो मिलते हैं हम अगले लेक्चर में। अगला जो हमारा चैप्टर होगा वो डेयरी का आखिरी चैप्टर होगा, उसके बाद हम क्रॉप प्रोडक्शन शुरू, शुरू कर देंगे ना। चलो तो मिलते हैं हम अगले लेक्चर में, तब तक आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।